Hi friend, family kitchen recipe में आप सभी का स्वागत है। तो आइए फ्रेंड, आज हम सब बनाएंगे mathri. Mathri बनाने के लिए फ्रेंड हमें चाहिए मैदा और ये हमारी रवा, ये है हमारा फॉर्चून और ये है नमक और जीरा, ये है अजवाइन और ये हमारी कसूरी मेथी। तो फ्रेंड्स, mathri बनाने के लिए सबसे पहले हम अपनी मैदा में रवा ऐड करेंगे। तो फ्रेंड, ये हमारी लगभग ढाई सौ ग्राम मैदा है। तो ढाई सौ ग्राम मैदा में हम थोड़ी सी इतनी इतनी डालेंगे रवा, लगभग पचास ग्राम होगी हमारी ये रवा। पचास ग्राम रवा हम अपनी इसमें ऐड करेंगे, पचास ग्राम रवा फ्रेंड। और इसमें थोड़ी सी हम डालेंगे ये अजवाइन, लगभग हाफ स्पून अजवाइन और हाफ स्पून ही जीरा, जीरा डालेंगे इसमें। और फ्रेंड, ये हमारी कसूरी मेथी। फ्रेंड, कसूरी मेथी से हमारी mathri का टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है, तो आप थोड़ी सी कसूरी मेथी ज़रूर ऐड कीजिए अपनी mathri mathri में। इस तरीके से हम अपनी कसूरी मेथी इसमें ऐड करेंगे, लगभग हाफ स्पून कसूरी मेथी हम इसमें ऐड करेंगे। और फ्रेंड, ये हमारा फॉर्चून, तो फॉर्चून को हम दो फुल चम्मच भर करके इसमें डालेंगे। देखिए फ्रेंड, दो चम्मच तो आपको डालनी है, अगर आप चाहो तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा भी डाल सकते हो, वैसे दो चम्मच काफ़ी है। अब इसको मिलाने से पहले फ्रेंड हम इसमें मिला लेंगे अपना नमक। नमक फ्रेंड हमेशा टेस्ट के हिसाब से ही मिलाना है, आप जैसा खाते हो कम ज़्यादा उसी हिसाब से अपना नमक ऐड कीजिए। तो फ्रेंड, हम अपनी इतनी मैदा, इतना लगभग आधी चम्मच नमक इसमें ऐड कर रहे हैं। फ्रेंड, इस तरीके से हमें अपना मिला लेना है और मिलाने के बाद एक टाइट डोज हम तैयार करेंगे। फ्रेंड, अगर आपके घर में हो तो आप कसूरी मेथी डाल सकते हो, अगर नहीं है तो बिना कसूरी मेथी के भी बना सकते हो। इस तरीके से मिला लें।
फ्रेंड ऐसे मिलाते हुए हमें अपना डोज तैयार करना है। तो देखिए फ्रेंड, लगभग हमारा मोअन इसमें अच्छे से ऐड हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे अपना पानी। तो पानी फ्रेंड हमेशा हमें थोड़ा थोड़ा करके डालना है, जिससे हमारा डोज गीला ना हो जाए। इस तरीके से बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी मिलाते हुए हमें अपना डोज तैयार करना है। तो देखिए फ्रेंड, इस तरीके से हमारा डोज रेडी हो गया है। हमें अपने डोज को हाथों से तैयार करना है। देखिए इस तरीके से हमारा डोज रेडी हो गया है। आप अच्छे से अपने हाथों से इसको, ये ना हमारा टाइट है ना लो गीला है। देखिए इस तरीके से हमें अपना डोज तैयार करना है फ्रेंड। गीला बिल्कुल नहीं होना चाहिए, एकदम टाइट डोज तैयार है। अब हम इसको पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढक के रख देंगे, क्योंकि हमने इसमें रवा डाली है तो रवा को फूलने में टाइम लगता है फ्रेंड, इसीलिए हम बीस मिनट के लिए इसको ढक के रख देंगे। बीस मिनट के बाद फिर हम इसको खोल कर बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड, इस तरीके से हमें अपना डोज ढक कर के रख देना है पंद्रह से बीस मिनट के लिए। पंद्रह मिनट बीस मिनट के बाद फिर हम इसको खोल कर देखेंगे। उसके बाद फिर हम अपनी आगे इसको बेल कर बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड, हमारे पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं। अब हम अपना डोज खोल कर देखेंगे। तो देखिए फ्रेंड, इस तरीके से हमारा डोज पहले से कितना बेटर हो गया है और फूल भी गया है अच्छे से। अब हम अपनी mathri तैयार करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, सबसे पहले mathri के लिए तिवाई लेते हैं हम। तिवाई के बाद फिर हम इस तरीके से छोटे छोटे, देखिए फ्रेंड, इस तरीके से छोटा सा हमें लेना है। तो देखिए फ्रेंड, इस तरीके से हम अपना बेलेंगे ऐसे ही, ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, मीडियम ही रखेंगे इसको।
तो देखिए फ्रेंड, इस तरीके से हमें अपना डोज बेलना है, ना पतला करना है ना मोटा करना है, इस तरीके से बेलना है। और बेल करके फिर हम किसी ऐसे छोटा आपके पास ढक्कन हो या ग्लास हो, कुछ भी हो, आप उसको ले सकते हो और इस तरीके से इनको काट लेना है। इस तरीके से फ्रेंड हमें अपने सारे काट लेने हैं। काट करके इनको ऐसे अलग रख लेंगे। अब इस चम्मच के इस चम्मच से लेकर के इसको हम ऐसे ऐसे कर देंगे, जिससे हमारे ये फूलेंगे नहीं। आप सभी को ऐसे ही कर देना, इस तरीके से ऐसे कर देना इनको। देखिए फ्रेंड, इस तरीके से हम अपनी सारी रेडी कर लेंगे। करके हम इसको ऐसे बर्तन में रख लेंगे, यहाँ ऐसे ही बना लेंगे। और हम ऐसे ही फ्रेंड हम दूसरा डोज भी रेडी करेंगे। फिर हमको ऐसे ही बनाना है, करके हमको बनाना है। तो देखिए फ्रेंड, इस तरीके से हमने अपनी सारी बेल ली है। अब हम अपनी सभी में इस तरीके से कर देंगे, जिससे हमारी मठरी फूले ना। करके यहाँ ऐसे रख लेंगे अपनी सारी। आप जिस शेप में बनाना चाहते हैं उतनी बड़ी छोटी उसी हिसाब से आप बनाइएगा। बड़ा बनाना चाहते हैं तो बड़ा बनाइए, छोटा बनाना चाहते हैं तो छोटा बनाइए। किसी शेप में बनाना चाहते हैं तो किसी शेप में भी बना सकते हैं।
ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से हमने अपनी सारी बना दी है। देखो हमारी ये सारी बनकर रेडी हो गई है इस तरीके से। अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, अब हम अपनी mathri को फ्राई करते हैं। तो देखिए फ्रेंड, कढ़ाई हमने रख ली है, गैस भी ऑन कर ली। देखिए हमारा तेल गरम हो रहा है। इसमें हमने फॉर्चून डाला है, तो फॉर्चून में हम अपनी mathri फ्राई करेंगे। तो देखिए फ्रेंड, अभी हमारा तेल गरम हो रहा है। तेल हमारा गरम हो जाएगा, फिर हम इसमें अपनी mathri फ्राई करेंगे। तो देखिए फ्रेंड, तेल हमारा गरम हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा आटा डालकर देखेंगे कि हुआ कि नहीं। तो देखिए फ्रेंड, तेल हमारा गरम हो गया है। अब हम इसमें अपनी mathri डालकर फ्राई करेंगे। देखिए फ्रेंड, तेल हमारा गरम हो गया है। अब हम इसमें अपनी mathri डालेंगे। इस तरीके से हमें आहिस्ता से धीमे धीमे mathri अपनी डालनी है। फ्रेंड, ये mathri जो है ये तो हम लोग बचपन से खाते चले आ रहे हैं। जो हमारी दादी नानी थी वो भी यही बनाती थी। आज भी फ्रेंड जब कोई फेस्टिवल आता है तो हम ये mathri बनाना नहीं भूलते हैं। mathri तो लगभग हम सभी के घर में बनती ही है। इस तरीके से हमें अपनी सारी गूंद लेनी है।
तो देखिए फ्रेंड, इस तरीके से हमारी mathri सिककर रेडी हो गई। देखिए फ्रेंड, इस कलर की हो जाए आपको जब तक सेंकनी है, जब तक गोल्डन ना हो जाए हमारी mathri. देखिए फ्रेंड, मैं पास से दिखाती हूँ आपको, इस कलर तक सेकना है इनको। तो देखिए फ्रेंड, इस तरीके से हमारी mathri एकदम रेडी हो गई है। अब हम इनको कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे, गैस ऑफ कर देंगे। इस तरीके से फ्रेंड उनको ऐसे निकाल लेना है। देखिए फ्रेंड, कितना अच्छा कलर आया है। mathri हमारी रेडी हो गई है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी खस्ता mathri बनकर बिल्कुल रेडी है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये mathri हम कहीं सफ़र में जाते हैं तो लेके जा सकते हैं। अगर कोई गेस्ट आया तो उसको नाश्ते में भी दे सकते हैं, कैसे भी यूज़ कर सकते हैं, इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, हमारी mathri बिल्कुल रेडी है बनकर। देखिए मैं आपको फोड़ कर दिखाती हूँ कितनी खस्ता है। देखिए फ्रेंड, अंदर से कितनी अच्छी सिकी हुई है, एकदम खस्ता है mathri हमारी। आप भी बनाइएगा फ्रेंड, सभी को खिलाइएगा। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए फ्रेंड, बना के ज़रूर देखना, तो कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you friend.